Welcome to Ayanaaz kitchen. आज हम बनाएंगे पकौड़े की रेसिपी। और ये ना ही आलू के पकौड़े हैं, ना ही प्याज के पकौड़े हैं, ये हैं ghobhi ke pakode। और कुछ लोगों को आलू और प्याज के बहुत पसंद होते हैं, लेकिन बहुत से लोग ghobhi ke pakode को भी काफ़ी पसंद करते हैं। जिस तरीके की Sardi में गोभी आ रही है और काफ़ी अच्छी गोभी आती है और इनको बनाना बहुत ही अच्छा रहता है, जल्दी से बन जाते हैं ये। नई नई रेसिपियाँ बनती हैं गोभी की और इसको बनाने में ज़्यादा समय भी नहीं लगा है। और आज इनको हम एक Naye tarike se बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं इनको बनाना। ये मैंने 400 ग्राम के करीब गोभी ली है और ये आधी चम्मच किचन किंग मसाला है, वन फोर्थ चम्मच के करीब हल्दी पाउडर है, आधी चम्मच रेड चिली पाउडर और ये थोड़ा सा काला नमक लिया है मैंने। यहीं पर ये मैंने 4 चम्मच दही लिया है और ये 4 ही चम्मच बेसन है। आप इसकी मात्रा थोड़ी और बढ़ा सकते हैं। और इसके साथ हम ये हरी चटनी बनाएंगे, जिसके लिए मैंने 1.5 कप हरा धनिया लिया है, 5 हरी मिर्चें ली हैं और 10-12 लहसुन की कलियां ली हैं। और इनको अब ये मिक्सी जार में डाल के मैं और अच्छा सा इसका पेस्ट बना लूँगी। और ये चटनी काफ़ी तीखी बनती है। और बस इसको मैं पीस लूँगी। और ये देखिए, ये हमारी चटनी बनके एकदम रेडी है, एकदम तीखी वाली। और यहाँ पर ये मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है और इसमें ये 2 चम्मच मैं चटनी डाल दूँगी। और ये जो दही है हमारा, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी और दोनों को अच्छे से चला लूँगी। और इनको हमें अच्छे से मिलाना है। और भी यहीं पर ये मैं पाउडर मसाले भी डाल दूँगी। और इन सबको अच्छे से मैं मिला लूँगी। एकदम अच्छा सा पेस्ट बना लेंगे इसका। और यहीं पर ये गोभी के जो पीसेस हैं, इनको भी इसमें डाल देंगे। ये हम एक तरीके से गोभी को मैरिनेट कर रहे हैं। और अब मैं इनको अच्छे से चला लूँगी।
आप चाहें तो इसको चम्मच की सहायता से मिलाएँ या फिर हाथ से भी मिला सकते हैं। और यहाँ पर ये मैंने बेसन डाल दिया है। आप इसमें एक दो चम्मच चावल का आटा भी डाल सकते हैं या इसकी जगह मैदा भी डाल सकते हैं, जो आपके पास मौजूद हो, या फिर बेसन थोड़ा और बढ़ा सकते हैं अगर आपको कम लगे तो। और मैं अब हाथ से इनको अच्छे से मिला लूँगी ताकि हर पीस पे कोटिंग अच्छे से चढ़ जाए। और अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप इसमें आधी एक चम्मच के करीब ऑयल डाल सकते हैं या थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हैं इसमें। और ये मैरिनेट हो चुकी है गोभी। अब इसको हम आधा घंटे या एक घंटे के लिए रख देंगे, जितना समय आप पर हो उतनी देर के लिए। अब हमारी गोभी को रखे हुए टाइम हो चुका है। यहाँ पर मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है, इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ और इसको अच्छे से गर्म होने दूँगी। और अब ये ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक एक करके गोभी के पीसेस डालते जाएंगे। और ये काम हमें बहुत केयरफुली करना है जिससे कि छींटे हमारे ऊपर नहीं आए। और अभी गैस की फ्लेम हाई है। एक दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम मैं मीडियम कर दूंगी। और ये देखिए, ये हमारे एक तरफ से अच्छे से सिक चुके हैं। अब इसको धीरे धीरे करके हम पलट देंगे। ये एक साइड से सिक चुके हैं। अब इसी तरीके से हम दूसरी साइड से भी इसको सिकने देंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रख दी है क्योंकि हाई पे ये सिक जल्दी जाएंगे और अंदर से अच्छे से पकेंगे नहीं, क्योंकि गोभी हमारी कच्ची है, कच्ची गोभी ली थी हमने, इसलिए इसको थोड़ा देर तक मीडियम फ्लेम पे सेकना ज़रूरी है। और ये देखिए, इनको सेकते हुए करीब चार से पाँच मिनट हो चुके हैं और ये अच्छे से क्रिस्प हो चुके हैं पकौड़े हमारे। अब इनको हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी की पीसेस भी इसमें डालते जाएंगे ऑयल में। और ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, इनमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और ये मैंने इसमें सारे डाल दिए हैं। इनको भी ठीक उसी तरह सेक लूँगी जैसे कि मैंने पहले सेके थे। और ये भी सिक चुके हैं, इनको भी निकाल लेंगे हम बाहर।
और अब मैंने इनकी प्लेटिंग कर दी है पकौड़ों की और इनको टेस्ट करके देख लिया था। ये अंदर से एकदम अच्छे से पक चुके हैं, सिक चुके हैं। और गरम गरम आप भी इसको खाइए चाय के साथ या बगैर चाय के साथ, चटनी के साथ खाइए, बहुत ही मज़े के बने थे ये। और आप भी इसी तरीके से ज़रूर बनाइए और हमें बताइए कि आपकी ये पकौड़े कैसे बनते हैं। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर से कीजिए। और मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।